कि है कि है कि एलो गाइज गैत्री विद्यावंदिर साचोर के यूट्यूब चानल पे आपका स्वागत है कि आज का वीडियो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे टेलीग्राम ग्रूप को जाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कि सारे वीडियो लेक्चर के पीडिय आपको टेलीग्राम ग्रूप पे मिलेंगे तो आप जल्दी से अपना प्रकाश को अपने तरीके से प्रकाश को अपने तरीके से मोड़ता है और उसका ये चो निश्चित तरीका है वो कभी बदलता नहीं और उसे हम उसका अपवर्तना कहते हैं इसके साथ हमने यह देखा था कि जब प्रकाश अलग-अलग माध्यम से अपवर्तित होता है तो किसी एक माध्यम का, किसी दूसरे माध्यम के स्थापिक्ष अपवर्तमान के इस प्रकार से जयात किया जा सकता है आज के लेक्चर में हम अपवर्तन के समंदित कुछ घटनाओं के बारे मा अध्यन करने हैं तो चलिए शुरू करते हैं देखें इसमें पहली सबसे पहली जो घटनाओं के बारे माध्यम स multipial करते हैं तो हमें तारे जो है वो टिम्टिमाते हुए प्रतीत होते हैं लेकिन वास्तम में तारों से आने वाले रोशनी जो है वो सीधी होती है होता क्या गाइस प्रत्वी की सतर से जैसे जैसे अपन ऊपर बढ़ते हैं वैसे वैसे पार्टिकल्स जो है उनकी संख्या कम होती जाती है मतलब नीचे पार्टिकल्स ज़्यादा होते हैं जैसे जैसे ऊपर जाते हैं वैसे particles की जो संख्या है वो कम होती जाती है तो नीचे माथियम सगन है उसे उपर viral फिर viral फिर viral इस तरह नीचे से उपर जाने पर माथियम सगन से viral होता हुआ जाता है और उपर से नीचे आने पर माथियम viral से क्या होता जाता है तो किसी तारे से आने वाली जो रोश्नी है वो इन सभी माध्यम से होती हुए आएगी और इतने सारे माध्यम से आएगी तो बार बार इसका अपवर्तन होगा मतलब बार बार जो प्रकाश की किरण है वो मुड़ेगी और हमें वो प्रकाश की किरण सीधी आती हुई प्रतीत प्रतित होगी बार बार और इसके वज़े से तारा जो है वो टिम्टिमाता हुआ प्रतित होता है तो तारे का जो टिम्टिमाना है वो किसके वज़े से होता है वो अपवर्तन की वज़े से होता है multiple medium से बहुत सारे medium से इसका अपवर्तन होता है जिसके वज़े से तारा हमें टिम टिमाता हुआ प्रतीत होता है तो यह इसका कारा है दूसरा आपन देखते हैं अकसर हमने देखा होगा कि हमारे घर में बाल्टी जो है जिस पानी से भरी हुए किसी बाल्टी का जो तल है पैंदा है बॉटम वह हमें उपर उठावा दिखाए देता है अगर उसके कोई वस्तू डाल दी जाए जैसे कोई सिक्कर डाल दिया जाए तो वो भी हमें उपर उठावा प्रतीत होता है ठीक तो इसका कारणी प्रकाश का अबवर्तन है तो दूसरी जो घटना है वो है पानी से भरे पत्र का तल उपर दिखाई देना देखिए ऐसा क्यों होता है वो उपर दिखाई देना समझें माल लेते हैं हमारे पास एक टैं होगा और तो इसके ऊपर जो माध्य हम हें वह है here और यह म experienced rd तो एक वाला नुक्तव हो गया सघन और्द मुहाँ जिए वजाम हो गया विढ़ार माल लेता है हमारे पास यहां पर एक सिक्का पढ़ा है इसके तल पर एक सिक्का रखा इक है तो शिक्के से चलकर जाना वाली प्रकाश की किरणा घोची स्टर इस तरह से में मद ले तरह दो यहां पर ये बिंस दूर जाए हैं यह की दगल गड़ा कि लेकिन कूसी होगा और हमने पड़ाया कि अधियन regation act इस दिखाल गाज़ारी यहांपर लिखनाम दो जाएगी यहां पर विंट्राइब यह नहीं तो सीधी जीए अलेकिन क्या होगा दें है तो यह भी प्रतिशेद नहीं करेगी लेकिन यदि इन किर्णों को मैं पीछे की तरफ बढ़ा दू तो यह आपस में प्रतिशेद करेगी और अप्टिक से कहता है कि जहां पर भी किर्णे प्रतिशेद करती है या प्रतिशेद करती है वहां पर हमेशा वस्तू का प्रतिविम इसका मुख्य कारण जो है प्रकाश का अपबड़ता हुआ चैक इसके अत्रुक्त अगर माल लो कि किसी पानी से भरे हुए पात्र में कोई पैंसिल डाल दी जाए तो वो हमें मुड़ी हुई प्रतीत होती है उसका भी में कारण क्या है उसका भी में कारण है प्रकाश का अपवर्तम तो तीसरी घटना जो है वो है पानी में रखी पैंसिल का मुड़ा हुआ दिखाए देना समझे इसको माल लेते हैं वापस ये मेरे पास पानी से धरा हुआ कोई पात्र है ये है बॉटर जो की ही सकन माध्या में और उपर है ये ये माल लेते हैं हमने को चेंसरी में के सब्सक्रणा के ह्माल लिए प्रखाष दानं ब्रकूब है इस प्रगार से पैंसल्स से निकलने वाले प्रगाष की किरण है। इस प्र करेंच जाए। किरण गई है pearmic एहां गई ह। हम जानते हैं कि यह किस मर्तिम से किस मर्दिम जा रिये प्री ह्हां प्रकार प्रकित है प्रतिविन प्रतिविन होगा तो पैंसिल का आभासी प्रतिविन हमें कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा तो हमें ऐसा लगेगा कि यह पैंसिल जो है वो मुड़ गी है क्योंकि हमें पैंसिल मुड़ी होई प्रतित को कि ठीक है तो इसका मुख्य कारणी क्या है प्रटाश शूर्यासत्त के समयें होता क्या है तो वातावर्ण कहा देता हूं मैं इसको वातावर्ण, ठीक, यह हमारा होरिजॉन यानि की क्षितिच, जब सूर्य क्षितिच से नीचे होता है, इस स्थिति की अपन बात कर लेते हैं, ठीक है, तो सूर्य से आना वाली प्रकाश की जो किर्ण है, वो बाहर कोई पार्टिकल तो यह किस मध्यम की तरफ बिलियों करेगा, विरल, और यह किस मध्यम की तरफ बिलिय lavoro करेगा, ठीक है, इसमें पार्टिकल नीक होप सारे, तो सूर्य से लेत वाली प्रकाश की तो試्ष fare, तो यह मुड़े गी, उनका अपकबरत्व तो यह इससे की राटिएं, किसी किर्न तो इसका क्या मतलब है कि जब सूर्य क्षिति से नीचे होता है उस समय सूर्य सानवली प्रगाश की जो किर्ण है वायू मजल में अपवर्तित होती है और अपवर्तम की गारण उसका आभासी प्रतिविम उपर दिखाई देता है और इस वास्तविक और अभासी सूर्य की बीच में ये तो है मेरे पास अभासी सूर्य और ये मेरे पास कुन सा है वास्तविक सूर्य तो इस वास्तविक और अभासी सूर्य की बीच में दो मिनट का अंदर होता है किता मिनट का दो यानि जब सूर्यात होने वाला होता है उससे दो मिनित पहले ही हमें सूरी दिखा जीता है अपवर्तन के कारण और सूर्यास्थ होने के दो मिनित बाद तक भी हमें आवासी सूरी दिखा जीता है किसके गारण अपवर्तन के कारण ठीक पांचवा जो उपन इसका ऊणल देखते हैं, वह किसी काँच के स्लैब से प्रकाश प्यथा का अप वर्तन समय है देखें एक्टिविटी में माल लेते हैं हमाने पास एकांज का वो इस लैब है इस पिकार से इसको अपने नाम दे देते हैं PQRS और यह इसकी जोड़ा यह पर माल लेते हैं T यहां पर उपर कौन समाध्यन है Air यह खुद अपने आप में कौन समाध्यन है नीचे पर आपतित होती है ओ बिंदू पर आपतित होती है यहां पर बना देता है न अपने देते हैं यह वाला कौन क्या गया आप तन कोन आई प्रकाश की इस चीए थी काइस सीधी लेकिन यह सीधी न जाकी चुंकि यह किस मत्यम से किस तरव में जारी है यहां पर वासिस मर्दियुत पूसे किस मर्दियू दो कि यह वाली किरण वापस क्या बनेगा और क्योंकि दो समानतर रेखा वो तीर रेखा काटती है तो दोनों इस प्रणार के इंगल क्या देता है यानिकि दिर्गत को यहां पर हम क्या देखता है कि आपतित किरण और इस निर्गत किरण के बीच में एक समानतर गैप उत्वन होता है इस समानतर गैप को हम पार्षविक विस्थाबन कहते हैं क्या कहते हैं पार्षविक विस्थाबन तो हम यह देखते हैं कि यह जो पार्षविक विस्थाबन है आपको आपकी स्क्रीन पर एक ड्टैग्राम देह रा होगा, जिसमें काँजकी किसी स्लैड से हमने लेजर लाइट को गुजा रहा है। तो लेजर लाइट जो है हो काँजकी स्लैड से सीधी ना निकलकर उसके अंदर मुर जाती है, और हमें कुछ उसी प्रकार का डाइगराम दिखता है जैसा आपने बोर्टे बनाया है अराम से देखे उस डाइगराम को सेम हमें वह देखेगा जो हमने अभी डाइगराम इस पर बनाया है ठीक तो हम यह देखते है कि यह जो पार्श्टिक विस्थापन D है वो किन-किन factor पर depend करता है तो इसके लिए यृँ छोटासा derivation करता है बढ़िए के बराबर होगा इस ए के बराबर होगा इसे बढ़ंञा है इसके बारए मैं अलग से डिसक्स करूँगा कि प्रिंसपल्ल आब रिवर्सिबिलिटी क्या होता है तो हम इस इस पाश्व के सबन डी का मान निगानने के लिग आ करते इक आप आराम से छुनिए अगर यह वाला पूरा एंगल मेरे पाए है तो यह वाला मेरे पास किता बनेगा करबिट यह वाला यंगल भी मीरे पास आई ही तो वो यह वाला इंगल जो मैँने बनाया है अब यह वाला यह वाला यह बने बनेगा lagi-a-a-a-r ठीक, हम क्या करते हैं हम इस बिंदू को नाम दे देते हे睡 इन खुशनाइदा रिंध देते है वह और यह इस बिंदू को नाम दे देते हैं और ईस अपना पर अपने डाल भीता है इस jus मेंने नाल दिया और इस लम को आपनाम दे लेतह है जिस्कों यह मैंने नाम दिदए इसको ठीक है अब अपनं कुछ डैरिश्land प्रीशन इसमें डेगता है क्या होगा सुम्झें सबसे पहले पंद निकलते हैं कौस र तो इंवन और नपिपर तीटा वाली तो हैं होता है इसके सामने ऑता होगा लंग तो इह मिरे पास के आएगा अधर है देख रहा है N1 ओ एन वन तो यह मेंपास जाओजागा ओ एन वन और ढप डि़िए के सामने बढ़ी कुछा ओ यह सीधा के लेखें सब्सक्राइगे इस ओ एन बैंषंका करण 50 गेggरा है कि निकाल को सब्सक्राणस कॉने रखिगे इसको अपन क्या लें देता है संही करण एक अब आपस इदर देखते हैं इस वाले त्रिभूच में यहां से मिर पास आ जाएगा इस BD का आमान किस के बराबर तो देखें बिडिक का मान किसके बराबर दिख रहा है पार्शुट विस्थाफन small d के बराबर तो चुंकि इस BD का मान पार्षियों कि इस थापन d के बराबर है तो इसको अपने d लिखे है यहाँ जाएगा sin i-r बराबर bd का मान किसके बराबर d और upon ob इस d का मान अपन को निकालना तो यह ob इसके हग में इधर आगा तो गोड़ा में आ जाएगा यहाँ जाएगा d is equal to ob into sin i-r यहाँ से small d बराबर ob की जगह हमें equation first में value है तो हम इसको equation first से इसमें रख देते हैं ob की जगह क्या आजाएगा पर पास t upon cos r और यहाँ जाएगा sin i-r इसको अपन देते है equation number 2 तो equation 2 से हमें पता चलता है कि जो पास्ट्रिक विस्थापन small d का मान है वो t के समान उपाती है तो हम लिख सकते है by equation second by equation second we can clearly say that d is directly proportional to t यानि पास्ट्रिक विस्थापन का मान इस कांच के slab की चोड़ाई के समान उपाती है जैसे जैसे इसकी चोड़ाई बढ़ती जाएगी इस पास्ट्रिक विस्थापन का मान भी क्या होता जाएगा बढ़ता जाएगा है धार अगर हम मोटा सा कांच का स्लाब लेता हैं तो इसके पांच मेड़ा ज्यादा आएगा और अगर अल खना कांच का स्लाब लेते तो आयागा जस्कम रहे तो यह पने लिसक्रापम कर लिये अप वर्तन से सम्मधित कुछ गडिणाओं के बारे में और यह मैं बता अंत्रिक परावर्दन यो हैं और यहां तोह मतलब किसी मत्यन के अंदर है तो हम सब्सक्राट करते हैं मकूल आंत्रिक पराव नहीं कि नियुक्estar हें टो को टल इंडरन रिफलेक्शन कña संब्स क्या होता है इसको समझने के लिए हम बहुत किस तरग है एक्स परमेंट केसी इस्परिमेंट कि 7-1 कि कि हमारा बास ताढमी से खुरा कोई रावटा है कुरा यह पर है है, एर, तो एर कॉन सा माध्यम होता है गाइस, बॉर्ट की कंपारेजन में विरन और ये कॉन सा होजाएगा, सगा, माल लेता है, कि यहाँ पर कोई वस्तु रखी है, फिर ठीक, तो पी से चल गर जानेवाली प्रकाश की कोई किरन, किस माध्यम से किस माध्यम जा रही है, सगन माध्यम से विरल माध्यम में, तो क्या होगा, माल लेता है कि यहां पर यह आपतन कॉण है, आईवन, तो जानी तो सीधी चीए, लेकिन होगा क्या, कि यह इस अभिलम से क्या हटेगी, दूर्थ, तो यह इस तरह से जाएगी, ठीक है, और अभिलम और अपव इस आपतन कॉण का मान जो है, वो थोड़ा बढ़ा देता है, लेकि पहले आपतन कॉण छोटा था, अब मैंने आपतन कॉण को थोड़ा क्या कर दिया, बढ़ा है, तो इससे क्या होगा, कि जो अपवरतन कॉण है, उसका मान भी थोड़ा क्या हो जाएगा, बढ़ा हो कि आपतन कौन के किसी मान के लिए इस अपवर्तन का मान बढ़ते बढ़ते 90 हो जाएगा किता डिक्री हो जाएगा 90 यानि किसके वरावर आ जाएगा 90 समझे वापस प्रकाश की जो किरन है वह सगल मात्यम से ले विरल वरतन हुआ मैंने अगर आपतन कौन का मान बढ़ते बढ़ते किते डिग्री हो जाएगा 90 ठीक है तो इस आपतन कौन को हम क्रांतिक कौन कहते हैं क्रांतिक कौन तो क्रांतिक कौन की किस तरह से लिए आप्तन कौणका ऐसा इसके लिए अपो लतं कोणका मां जिता हो 90 क्रामति कौण करते समझता है इस अगर को क्राम्तिक कॉंड क可愛 अगर wij लूट के अगर में क्राम्तिक कॉंड सी ज्यादा कर जांगो हम ने जो आप्तल कॉण में क्रण्तिक क्राम्तिक कॉंड आज और यह उसी घटना को हम कहते हैं और आंत्रिक प्रावर्तन se Grand we are with a जाने कि बजाए उसी मन्दे में पूर्ऱुनरुप से प्रावर्तित हो कौन आंत्रिक प्रावतन के लिए दो important condition कि प्रकाश की किरन सगल मध्यम से वेल मध्यम में जानी चाहिए और आतन कौन का मान क्रांतिक कौन से क्या होना चाहिए ज्यादा तो वो प्रकाश की किरन दूसरे मध्यम में जाने की बजाए उसी मध्यम में कौन रूप से क्या हो जाएगी परावर्दित तो यहाँ प किया कि लिए somewhat कशुन कशिकर है कि किसी मध्यम कि कॉंण किस प्रकार से जासकता है टो चलिए इसको मेर फिलता हूं असघ्र हम बात करता है सिसी मध्यम के लिए किसी माध्यम का क्रांदिक ओंप किस प्रकार से तजिया जा सकता है how to find a critical angle for a particular medium समझे, माल लेते हैं, कि हमारे पास ये माधियम है, जो की है, कांच का स्लैब माल ले, या कोई भी माधियम माल लेते हैं, तो ये सगन माधियम है, और उपर जो है, वो हवा है, और उसका बन विरल माधियम माल लेते हैं, ठीक है, तो ये माधियम नमर एक हुआ, ठीक है, ये मा और इस सगन मध्यम का अपवरतन का मान किसके बराबर है तो अपवरतन का मान किसके बराबर हो आपवरतन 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 का मान किसके बराबर हो आपव लिए परापने तो हम यहां पर स्नेल का नियम लगाते हैं लिए यहां पर स्नेल का नियम कहता है कि sin i, upon sin r, बरावर होता है n2 upon n1, n2 क्या है दूसरे मध्यम का अपरजनाक और n1 क्या है पहले मध्यम का अपरजनाक तो समझें। यहां पे देखिए sin i sain i की जगे मिरे पास आपतन कौन कितना है i c, क्युआ है साइन । की शेयर का पराम्धिक्या कांट किना होगा हमेशा कराम्धिकांट के लिए 90 इजहीं पराम्धिक्या के लिए 95 रूट है और हस्प्राम्धियम कना चैनलर और हमेद रूरी मधिक्या Change हाँ परकिम का गुधर न कि अपर kids यहां परquisite something को लिख सकते हैं यह फिर अगर को यह नहीं लिखना हो तो हम क्या लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं अपन अपन नीचे चल जाएगा और n2 upon n1 को हम लिखते है n21 n21 होता है n2 upon n1 यानि दूसरे माध्यम का पहले माध्यम के सापेक्ष अपर बढ़तना ठीक तो यहां पर मिरे पास क्या आजाएगा? यहां से मिरे पास आजाएगा sin i c बराबर इस पूरे को क्या लेगे? यहाँ जाएगा 1 upon n21 अगर मेरे वको i c का मान निकालना है तो i c बराबर यह wydharaai ourselves sign in first one an 2 1 तो किसी भी माधियाम के लिए हम ट्रांति कौन का मान इस प्रकार से वह सकता है तो हमें कि पता चलता है कि कला help pad का जो मान हैं वो मत्यम के अपर वर्टनाउंग पर नित स्कोंकि अलग था की अलग होता है इसले अलग-अलग मत्युं これ के लिए क्रांतिक कौन का मान भी क्या होता है तो इस विडियो लेक्चर में हमने अपड़्तन से संबंदित कुछ घतनाओं के बारे में अज्जिन किया उसके साथ ही हमने पूर्णांत्रिक परावर्तन और क्रांतिक कौन के बारे में डिस्पेस किया इसे आगे वाले टॉपि झाल